मध्यप्रदेश में नगरीय निकाय और पंचायती चुनाव को तीन महीने के लिए स्थगित कर दिया गया है। कोरोना महामारी के कारण चुनाव को स्थगित किया गया। अब 20 फरवरी के बाद ही चुनाव की तारीख तय की जाएगी, जिसको लेकर कांग्रेस ने अब बीजेपी को आड़े हाथों लिया है। कांग्रेस प्रवक्ता अजय सिंह यादव का कहना है कि बीजेपी जब किसान सम्मेलन करती है, बड़े-बड़े आयोजन करती है, तब उन्हें कोरोना याद नहीं आता, लेकिन चुनाव में ही बीजेपी को कोरोना क्यों नजर आ रहा है।
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं द्वारा कोरोना काल में किसान रैली, किसान यात्रा, बड़े-बड़े राजनीतिक कार्यक्रम, पार्टी के प्रशिक्षण कार्यक्रम सब करवाए जा रहे हैं। केवल नगरीय निकाय चुनाव टाले गए हैं। भाजपा घबरा गई है। नगरीय निकाय चुनाव में भाजपा की हार सुनिश्चित है, क्योंकि भाजपा के आठ महीने की झूठी सरकार के रंग अब उतरने लगा है और जनता इन्हें पहचान गई है। इसलिए नगरीय निकाय चुनाव में हार से बचने के लिए, अपनी अव्यवस्था को छुपाने के लिए भारतीय जनता पार्टी सरकार ने नगरीय निकाय और पंचायतों के चुनाव टाले हैं। लेकिन दो तीन महीने बाद जब भी चुनाव होंगे, भाजपा की हार सुनिश्चित है।
वहीं बीजेपी ने इस पर पलटवार करते हुए कहा कि चुनाव कब कराना है यह राज्य निर्वाचन आयोग का निर्णय होता है। राज्य निर्वाचन आयोग जब भी तिथि घोषित करेगा तब बीजेपी चुनाव लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार है। बीजेपी किसी भी तौर पर चुनाव से भागने वाली पार्टी नहीं है।
नगरीय निकाय चुनाव कराने या पंचायतों के चुनाव कराने का अधिकार और काम राज्य निर्वाचन आयोग का है। राज्य निर्वाचन आयोग अपने अधिकार क्षेत्र में चुनाव अब करवाए या तब करवाए, आज करवाए या कल करवाए, जब तिथि घोषित करेगा भारतीय जनता पार्टी तैयार है। चुनाव आयोग अगर बाद में चुनाव कराना चाहता है तो भी भारतीय जनता पार्टी तैयार है और जल्दी चुनाव कराना चाहता है तो भी भारतीय जनता पार्टी तैयार है। भारतीय जनता पार्टी कहीं किसी भी तौर पर चुनाव से भागने वाली पार्टी नहीं है।
खबरों में फिलहाल इतना ही। देश प्रदेश की अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Mradubhashi न्यूज।